पुस्टन जो है ना 15 नंबर का LHS ले लेते हैं पहले यहाँ पर इसे भी प्रूब करना है ना साइन अलफा कॉस अलफा अच्छा इसका मैं फॉर्मुला ही लिखी देता हूँ यहाँ पर कॉस अलफा कॉस डेल्टा और माइनस साइन अलफा साइन डेल्टा दीक है साइन बीटा कॉस बीटा कॉस बीटा कॉस डेल्टा माइनस साइन अलफा साइन डेल्टा साइन बीटा है ना सॉरी सॉरी साइन बीटा साइन डेल्टा साइन बीटा साइन बीटा फॉर्मुला लगा दिया है मैंने and sin delta चलिए यहां देखें sin gamma cos gamma यहां क्या जगा इसका formula cos gamma cos delta or minus sin gamma sin delta चलिए देखें मैं यहां पे लिखता हूँ c3 के जगा c3 plus sin delta c1 sin delta sin 2 करके और इसमें जोड़ देता हूँ तो देखो क्या आएगा यह तो आपके वही रहेंगे sin alpha, sin beta sin gamma यहां पे cos alpha cos beta and cos gamma इसमें कोईचें नहीं आएगा सितरी में ने करना है अब देखो sin delta से इसमें गुना होगा था sin alpha, sin delta हो जाएगा और इसमें जोड़ेंगे तो यह कट जागा यहीं न सिर्फ बचेंगा cos alpha cos delta उसी तरह से अब इसमें sin delta से इंटू करके इसमें जोड़ेंगे तो यह वाला कट जागा यहीं न बचेंगा cos beta cos delta ठीक है फिर आपका उसी तरह से यहां बच जाएगा cos gamma cos delta common लेने पर common लेने पर बाहर ले लेता है taking out कर देता है cos delta sin alpha cos alpha इसको पहले लिख लेता है sin beta sin gamma cos beta cos gamma यहां पर हम लोग यह common करें यह वचे का cos alpha cos alpha cos beta cos gamma तो दो रो और कॉलम सेम हो जाए तो यहां देख रहे हैं दो कॉलम सेम है identical है देख रहे हैं दोनों सेम हो जाए तो इसका value 0 हो जाता है cos delta में गुना होगा 0 से तो आपका 0 ही ना है ना तो यही ना में prove करना था इस वीडियो में इतना ही नेक्स वीडियो में add question को देखेंगे प्लीज आप चैनल को subscribe करके वीडियो को like share करेंगे और इसे related वीडियो के लिए सीधे description में जाएंगे पूरे book का link description में दिया है thanks for watching the video comment करके जरूर बताइएगा कि हमारे चैनल के वीडियो आपको कैसे लगते है ठीक है चलिए झाल